लोगों के क्वेश्चंस खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहे। देवरानी जेठानी के जो वीडियोस आए हैं जहां पे उन्होंने अपडेट दिया है, अगर हम लोग बात करें देवरानी जी का, जहां पे उन्होंने अपडेट दिया है नानी जी की डेथ का, उनके आंसुओं पे और उनके वीडियो पे ही लोगों ने उठा दिए हैं सवाल कि भाई घर की मौत को इस तरह से आप लोग आके बोल रहे हैं, इस टाइम भी व्लॉग की पड़ी है, आप लोगों को ऐसा नहीं करना चाहिए। उधर कामिनी जी के मायके वालों पे क्वेश्चंस पे उठे जा रहे हैं कि इस टाइम तो मायके वालों को जाना ही जाना है। खैर पिछले वीडियो में मैंने काफी चीजें क्लियर करी थी, हालांकि जिस रील की मैंने बात करी थी वो रील अभी हो चुकी है delete. So friends welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग मजे में होंगे, अच्छे होंगे और सभी लोग नवरात्रे हैं, कल से नवरात्रों की तैयारियां कर रहे होंगे। देखिए कहीं पे खुशी कहीं पे दुख, ये कहते हैं ना संसार में चलता रहता है, लेकिन फिलहाल जो ये देवरानी जेठानी जी का घर है, यानी कि जो ससुराल है, वहां पे दुख का टाइम है, मुश्किलें हैं और आपको पता ही है उन दोनों ने अभी तक कोई वीडियो नहीं आया है। देवरानी जेठानी दोनों ने कहा था कि कुछ टाइम के लिए, जो मैंने देखा था वीडियो देवरानी जी का, Niki का, उन्होंने कहा था कि अभी मैं अपनी फैमिली को संभालूंगी। और वैसे भी आपको पता ही है घर में डेथ हुई है एक बुजुर्ग महिला की, सभी लोग परेशान हैं, दुखी हैं और कुछ टाइम इन सब चीज़ों से उबरने में लगेगा ही लगेगा। लेकिन यूट्यूब, क्योंकि ये व्लॉगर्स हैं तो ज़्यादा दिन का गैप भी नहीं ले सकते हैं, क्योंकि व्लॉगिंग ये डेली व्लॉगर्स हैं। अब अगर आपने देखा हो कई सारे ऐसे व्लॉगर्स हैं जो अपडेट देते हैं, कई लोगों ने तो बहुत सारी चीज़ें, ये सब चीज़ें होते हुए भी अपनी वीडियोस में दिखाया है, जहां जिस चीज़ की मैंने हमेशा से आ, निंदा करी है कि आपके घर में अगर किसी की डेथ हुई है तो डेथ वाले जो रिचुअल्स आप सोशल मीडिया पे, ठीक है एक वीडियो में सब कुछ दिखा के आप बता के अपडेट दे सकते हैं, क्योंकि आपकी जो फैंस हैं या फिर आपके जो सब्सक्राइबर्स हैं उन लोगों को एक इन्फॉर्मेशन मिल जाए, एक अपडेट वीडियो ज़रूरी होती है। तो कुछ लोग होते हैं जो बहुत सारी चीज़ें पूरी डेड बॉडी दिखाएंगे और सारे क्रियाकर्म होते हुए भी दिखाएंगे, थंबनेल पे लगाएंगे, उस चीज़ की मैं हमेशा से खिलाफ रही हूँ। अगर हम बात करते हैं देवरानी जेठानी पे, जो कि सवाल उठ रहे हैं, ठीक है, इनके आंसुओं पे, तो मैं यहाँ पे कहना चाहती हूँ अगर इन लोगों ने दो तीन वीडियोस बनाई होती, प्रॉपर डेड बॉडी का फोटो थंबनेल में लगाया होता, तब हम इन पे क्वेश्चंस उठा सकते थे और तब तो बनता भी था। लेकिन अगर हम बात करें, अगर मैं पहले देवरानी की बात लेती हूँ, उनका पूरा वीडियो एक अपडेट वीडियो था, मुझे कहीं से भी नहीं लगा कि इस टाइम भी इनको व्लॉगिंग की पड़ी है। देखिए क्योंकि यूट्यूब फैमिली उन्होंने खुद वीडियो में बोला है कि आप लोग रोज हमारी लाइफ देखते हैं, ठीक है, तो उन लोगों के लिए एक अपडेट था जहां पे मुझे नहीं लगा कि कहीं से भी ओवर एक्टिंग थी या कहीं से भी लोग जैसे बोल रहे हैं कि इस चीज को भी आप कैश कर रहे हो, घर में मौत हुई है, तो एक वीडियो में एक अपडेट दिया गया, मुझे कहीं से भी नहीं लगा, उसके बाद देख लीजिए आज कोई वीडियो नहीं आया है। तो काफी लोग क्वेश्चंस कर रहे हैं व्लॉगिंग इस टाइम पे, उस चीज का मैं आंसर दूंगी। और हम बात करेंगे जो मैंने इससे पहले वीडियो डाला था रील। देखिए काफी लोगों का कहना था कि इस टाइम पे दुख की घड़ी है, कामिनी जी के घर में शादी थी, हालांकि देखिए शादी अच्छे से निपट भी गई। और कुछ लोगों का ये भी कहना है कि जो कामिनी जी, जो आ, नानी जी थी वो वेट ही कर रही थी कि कामिनी जी के जो घर में शादी है भाई की वो अच्छे से निपट जाए, ठीक है। उन्होंने प्राण त्यागे और सबने सबके सामने लेटी थी, सबने पानी वगैरह पिलाया। ऐसा नहीं है कि कामिनी जी ने दिखाया नहीं सोशल मीडिया पे कि मैं वहां पे जाके शूट किया, ऐसा कुछ, तो वो मिलने नहीं गई है। हालांकि कमेंट पर उन्होंने रिप्लाई किया है कि मैं मिलने जाती थी, मैं शूट नहीं करती थी। तो यहाँ पे जो सवाल खड़े हो रहे हैं इनके मायके वालों के लिए, मुझे लगता नहीं है कि ये सब चीजें इस टाइम बात करने वाली है। और जहां तक बात रही मायके वाले नहीं गए, उस चीज में मेरे को लगता है कि काफी कमेंट्स आ रहे हैं जहां पे रिप्लाई भी किया गया कि इनका भाई Vishal, एक रील डाली थी Vishal की वाइफ ने, इन आपको पता ही होगा इंस्टाग्राम पे, तो वो रील जिसमें Vishal दिख रहे हैं कि हाँ वो उन सब चीजों में इन्वॉल्व हुए हैं, जो भी एक जो रिचुअल्स वगैरह होते हैं Death के बाद। तो लेकिन कहीं ना कहीं वो वाली जो पोस्ट है या रील है वो हटा दी गई है, जिससे आपको नहीं क्लियर हो पाएगा। लेकिन इस चीज को भी लोग कह रहे हैं कि ये देखो ये नहीं चाहते कि इनके परिवार वालों की, है ना, कि परिवार वाले गए थे, ये भी एक षड्यंत्र है। तो कुछ लोगों का देखिए हर मुंह हर बात, कहते हैं ना, हर इंसान को आप रोक नहीं सकते उसकी बातें बोलने से। लेकिन जैसे कि आपको पता ही है, मैं, मैंने कल भी ये बात कही थी, जो डेड बॉडी है उससे रिलेटेड कुछ भी सोशल मीडिया पे लाना, ये सब चीजें ठीक नहीं होती हैं। हालांकि जो देवरानी है उसने अपने थंबनेल में एक पिक्चर लगाई थी, लेकिन बाद में वो पिक्चर हटा दी गई थी। जैसे वो पिक्चर वहां से हटा दी गई, हो सकता है काफी लोगों ने आपत्ति उठाई हो परिवार वालों की, नहीं ये सही नहीं है, सोशल मीडिया पे इस चीज का बिल्कुल मत डालो। तो वहां से पूजा की जो वो पोस्ट थी वो भी हटवा दी गई है, उन्होंने खुद ही हटा दी है, यार किसने बोला होगा। तो ये सब चीजें सोशल मीडिया पे इस टाइम नहीं है। लेकिन काफी लोग इन लोगों की, अगर हम लोग बात करें कामिनी जी के शुरू का वीडियो पुराना था, ठीक है, उन्होंने लास्ट में आके वॉइस ओवर में बताया था कि सब कुछ विधि विधान से हो गया, नानी जी अब नहीं रही, दुख है, फैमिली में ग्रीफ का टाइम है, गांव गए हुए हैं, जैसे कि आपको पता है गांव में सब कुछ होगा, फैमिली को संभालना, दोनों बहुएं इस टाइम वीडियोस नहीं डाल रही है, लेकिन इनके पीछे काफी कमेंट्स आ रहे हैं। तो सबसे पहले मैं कुछ कमेंट्स लेना चाहूंगी और मैं फिर से कहती हूँ इनका एक ही वीडियो आया है जिसमें इन्होंने अपडेट दिया है और मुझे नहीं लगता कि इसमें इन्होंने कहीं से भी व्यूज के लिए या डॉलर के लिए ये सब किया है। देखिए ऐसा नहीं है, मतलब मुझे लगता है कि ये सब चीजें बोलने से पहले थोड़ा सोचना चाहिए। तो ये आपके मायके की फैमिली कैसी है, कोई देखने भी नहीं गए नानी जी को, एटलीस्ट सब कुछ भूलकर एक बार जाना चाहिए था। तो इसका भाई Vishal गया था, रिप्लाई में किसी ने लिखा है, इसकी ननद ने इंस्टा पे रील डाली थी, उसमें इनका भाई Vishal भी था, पर किसी ने उस पोस्ट को डिलीट करवा दिया, तो डिलीट वो पोस्ट हो चुका है। और <clears throat> काफी लोगों का ये भी कहना है कि मम्मी पापा नहीं गए, तो देखिए सबके अपने वो होते हैं, हो सकता है वो जाएं, हो सकता है इनके घर से इनका भाई गया है Vishal. और कुछ लोगों ने ये भी कहा है कि क्योंकि इन्होंने अभी शादी अटेंड करी है, जैसे एक ने बोल लिखा कि कामिनी आपको एक चीज बोलूं, हो सकता है कुछ लोगों को बुरा लगे या कुछ लोगों को सही लगे मेरी बात, लेकिन ऐसी मुश्किल घड़ी में जब आपकी नानी की इतनी तबीयत खराब थी, अर्जेंट पे जाना पड़ा आपको, तो आपकी मम्मी आपके पापा को साथ आना चाहिए था आपके, क्योंकि गिला शिकवा चलता रहता है, हर घर में लड़ाई होती है, आपको अकेले नहीं आना चाहिए था, इतनी तबीयत खराब थी उनकी, आपकी फैमिली में से मिलने आना चाहिए था। तो किसी का रिप्लाई है कि उनके घर पर शादी हुई है अभी, और जब तक मंडप पूजन नहीं होता तब तक ऐसे कामों में नहीं जाते शायद। तो इन्होंने शायद लिख के <laughs> पॉइंट रखा है, लेकिन मुझे लगता है इनके घर से इनका भाई गया है, ठीक है, और हो सकता है पेरेंट्स भी गए हो, हो सकता है पेरेंट्स बाद में जाएं, ठीक है, लेकिन इस चीज को इतना हाईलाइट नहीं करना चाहिए। काफी कमेंट्स में है इसलिए मैंने ये कमेंट लिया है, और ये मंडप वाली बात मुझे नहीं पता है तो इस चीज पे मैं कोई कमेंट नहीं करूंगी। <coughs> कुछ लोगों ने लिखा है आपने सास ससुर की इज्जत की तो फिक्र नहीं की, फिर अपनी सास की माँ के लिए आंसू, वाह क्या बात है, अच्छी एक्टिंग कर लेती हूँ। ये कामिनी जी को बोला जा रहा है कि सास की तो चिंता नहीं करी, सास की मम्मी की के लिए रो रही हो, ओवर एक्टिंग। शुरू में कुछ सीन है जब वो कैब में बैठ के ऐसे अपने आंसू हटा रही, तो उनके आंसुओं को भी डुप्लीकेट बता दिया गया है, फेक आंसू बता दिए गए हैं। तो एक इनकी जो सपोर्टर है कामिनी जी की व्यूअर, उन्होंने लिखा है तुम बहुत जानती हो कि उन्होंने अपने सासू माँ ससुर की इज्जत नहीं की, तुम तो कम से कम रिस्पेक्ट करना सीख लो कि प्रॉब्लम के टाइम में ऐसे उल्टा सीधा कमेंट नहीं करते हैं। चलिए ये तो इनका हो गया, बाकी लोगों के कमेंट्स वहां पे जो देवरानी जी हैं वहां पे भी जा रहे हैं, उनके व्लॉग, उनका कल जो वीडियो आया है उनके आंसुओं पे सवाल उठा रहे हैं लोग। अब तो आप लोगों का रोना भी झूठा लगने लगा है, व्यूज एंड पैसे के लिए क्या क्या करते हैं, कुछ करना ही है तो लोगों को हंसाओ, सब दुखी हैं अपने लाइफ में। तो यही इनका कहना है कि जो आप रो रहे हो, ठीक है, ये भी फेक है। तो मुझे लगता है इस टाइम पे जो ये आंसू हैं ये फेक नहीं थे, और कहीं से भी उनका वीडियो ना मुझे ओवर एक्टिंग दिखी, ना एक्टिंग दिखी, ना उनके फेक आंसू दिखे, एक रियलिटी दिखी। उल्टा ये लग रहा था देख के कि काफी परेशान थी। सोचिए उनकी तबीयत भी ठीक नहीं है और ये सब चीजों से मेंटली इस टाइम कितना टेंशन में होंगी। इनफैक्ट एक नहीं पूरा परिवार, दोनों बहुएं होंगी, और ऐसे कमेंट्स पढ़ के तो और दुख होता है। मैं मानती हूँ ये चीजें तब होती जब अगर उनके दो तीन वीडियोस आते, उन्होंने सिर्फ एक एक वीडियो डाला है। और भी इनकी तुम लोग कर कैसे लेते हो, कोई इंसान मर गया है और तुम लोग व्लॉग की पड़ी है, अरे उनकी आत्मा को शांति दो। तो ये एक और कमेंट इनकी वीडियो के नीचे आया है। और आपको व्लॉग शूट का भी टाइम नहीं मिला, उधर कुछ लोगों के आंख में आंसू भी डुप्लीकेट हैं और पूरा व्लॉग शूट करके डालने का भी टाइम मिल गया। तो यहाँ पे इनको बोला जा रहा है, वहां पे उनके आंसुओं को डुप्लीकेट बता दिया गया है। मुझको ये समझ नहीं आता कि वहां से भी एक ही वीडियो आया, यहाँ से भी एक ही वीडियो आया, लेकिन कहते हैं ना इधर के सपोर्टर उनको ब्लेम करेंगे, उधर के सपोर्टर इनको ब्लेम करेंगे, तो ये ब्लेम गेम चलता जा रहा है। व्यूज़ के लिए कुछ भी कर सकते हो, पैसा इतना इंपॉर्टेंट है कि ये सब डाल रहे हो। फैमिली के साथ होना चाहिए तो व्लॉग्स शेयर किए जा रहे हैं। वाह भाई, क्या टाइम आ गया, पैसे ही पैसों से मतलब है। तो एक तरह के कमेंट्स एक नहीं, चार पाँच मैंने पढ़े, इसलिए मेरा, मेरे को लगा कि इस चीज़ पे बात उठानी चाहिए। तो देखिए, मैंने पाल फैमिली व्लॉग्स के भी वीडियोस देखे थे, जहाँ पे अगर आप लोग उनको फॉलो करते हैं, उनके घर में जेठानी मतलब सबसे बड़े भाई की जो वाइफ है जिनके लड़के की अभी फ़िलहाल कुछ टाइम पहले ही शादी हुई है, जो अमित, है ना? तो उनका भी एक वीडियो आया था जहाँ पे पाल फैमिली व्लॉग्स में उन लोगों ने अपडेट किया था, जो सुनील पाल है और उनकी वाइफ बबली जी ने, कि हमारे घर में ऐसा हो गया। तो एक वीडियो आया था और एक वीडियो यहाँ पे आया है। और टाइम टू टाइम ऐसे कई सारे व्लॉगर्स हैं जो अपडेट देते हैं, क्योंकि इनकी रोज की व्लॉगिंग होती है, इनकी फैमिली जुड़ी होती है। लेकिन इस चीज़ को भी लोग कुछ आके गलत तरीके से बोल रहे हैं तो ये सब चीज़ें नहीं बोलनी चाहिए और इनके आँसू तो झूठे कहीं से भी नहीं लगते हैं। सोशल मीडिया पे अगर ये लाइव शो करे that doesn't mean कि आप इनके लिए कुछ भी गलत बोलोगे तो प्लीज़ इस टाइम मुश्किल है, घड़ी, मुश्किल घड़ी है। और जो लोग मुझसे सवाल पूछ रहे थे कि वो रील नहीं है तो बिल्कुल वो रील जाँच हट चुकी है। और मुझे लगता है कि ऐसी रील्स वगैरह या पोस्ट वगैरह अपने पर्सनल आप अपने पास रखिए, लेकिन पोस्ट करना सही नहीं है। लेकिन ये चीज़ क्लियर है कि Vishal था, इनके घर से ऐसा नहीं है, मायके से कोई नहीं गए। जहाँ तक माँ पापा की बात है, हो सकता है वो लोग गए हो हो सकता है बाद में जाए तो इस चीज़ पे भी सवाल नहीं उठाने चाहिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एंड यस मैं फिर से आप लोगों से कहती हूँ हैप्पी नवरात्रि। आप लोगों की तैयारियाँ कैसी चल रही है, नीचे मुझे कॉमेंट करके जरूर बताइएगा। आप लोग इस बारे में क्या कहना चाहते हैं, नीचे जरूर कॉमेंट करिएगा और कहाँ से देख रहे हैं ये जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्ते, बाय बाय।